नमस्ते दोस्तों ओजल किचिन में आपका बहुत-बहुत सवागत है आज हम देखने वाले हिल्थ मेनेफी टॉप सेम फल्ली में पाउटा भी बोलते हैं इसको इंग्लिष में इजिप्चिन किड्नी बींज परपल हैट सिंग बुलते हैं हिंदि में इसको निश्पाव बटा वासू बलार सेम इसको पाउटा कहते हैं और वाल भी कहते हैं इसमें देखते कुण-कुण से न्यूट्रियंस होते हैं इसमें विटामिन विटामिन डी फाइबर आयर मैंगनेशियम पोटेशियम कैल्सियम फॉस्कॉरल जिंक पेतोतिक एसीड नियसीन थायमिन जैसे तात्व प्रेजेंट होते हैं दोस्तों आप इती मेरे चैनल पर पहली बार आये हो मेरे वीडियो पहले बार देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब किषिए लाइक किजेस में करना ना भूले साथ बिला आइकन को प्रेश कीजिए ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो की इप्रॉमेशन सबसे पहले आप तक पहुस सके और आप कोई इंपरमुश्sen मес्ना कर सकते हैं माश पीशों के एंढ करना मसल्स च्रेच में पोटेश्यम की कमीज तर्थ और उत होता है सेंभले में उपस्तीत पोटेश्यम इस समस्या से आराम पहुचा था-पोटेश्यम कार्बनь और प्रूटीन को तोटने में साया करता है जिससे माज पेश्यों में मरम्मत और उसके लिए पुर्जा मिलती है साथ ही यह तरल पदार्त पुर्णियंत्रित करता है संतुलन बनाया रखता है जिससे मसल स्ट्रेश की समस्या दूर हो जाती है मसलों को स्वर्ष्ट रखने के स्ट्रेश की ठोस रचना स्ट्रक्चर बननाने में मदद करता है इसमें उपस्तित विटामेंट डी मसलों को सुजन से बचाता है और उसको हेल्दी बनाता है सुष्टी दूर करना बोडी की विक्नेस शरीन में सुष्टी और ठकान का मुख्य कारण आयन की कमी होता है यह सब्सक्राइब करने के लिए सायता मिलती है सेम फली में आयन उपस्त होता है और इसके नहीं से इस समस्या से आराम मिलता है बौडी विक्नेस दूर हो जाती है पेट साफ करने में मदद करता है इजी स्टूल पासिंग अगुलंशिल फाइबर इंसोलिबल फाइबर मुझद होता है जो मल को ठोस बनाता है जिससे मल को बौडी से बाहर निकानने में आसानी होती है और पेट अच्छे साफ हो जाता है पेट साफ होने से अच्छी नीन आने की समस्या को दूर करने में लाबदाइग होता है इससे आप अच्छी नीन ले सकते हो हेल्दी ब्रेन मस्तिश को तेज करने में हेल्प करता है ताम्मे के कमी के वज़य से चीज़ का एकागरता मूड़ खराब होना थकान समस्या होती है सेम फल्ले में ताम अच्छी हो जाती है इसमें मुझूत तामभा बुड़े बनने के प्रक्रिया को धीमी करता है जिससे चरे के उपर जुरिया आना कम हो जाती है और तो कंट्रोल में रहती है इससे जवानी बरकरार रहती है सेम फल्ली की साइड इफेक्ट सेम को पका कर ही खाना चाहिए अन्यता पेट की समस्या हो सकती है इसके किसी भी उपयोग की पुर्व डॉक्टर के सलाह लेना अश्यक है लेकिन वैसे आप कोई बिमारी का इलाज कर गए तो डॉक्टर की सलाह जरूर ले गर्बास्ता और संप रिजर्ड के लिए डॉक्टर का परहमटrey है दूसतों आप यूदी मेरी चैनल पर पहले आयो हो तो मेरे चैनल को साब्सक्राइब करना और ना भूले अपने दोस्तों की लएक कीजिए साथ में कमेंट करना अभी ना भूलिए को बलक हाइक औरन ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की इंफर्मेशन सब्सक्राइब मिल सके और अच्छे जान कर या आपका भी मिस्त ना कर सको मैं वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलेंगे नए नए इंफर्मेशन के साथ तब तक लिए बाइबाइबाइटेक केर झाल क्या पिर मिलेंगे झाल करनकी मिलेंगे नए तक लिए इंफर्में दोमेंस– अंन दोमेनमावेंगे सबगिने के साथ जाने पिर फिएर कर विए कि उंके खेद सन्तेर मिलेंगेंगे आपको मिलीचों और और अखकेने की सम्स्क्राइबें ऐवक 조심hun